Explain you the chapter number 3 of English Literature, a glimpse of the Missile Man's Life, Missile Man's Life के जीवन की एक छलब Some people do such miracles in their life that they become famous and known even after their death कुछ व्यक्ति अपने जीवन में ऐसे miracles करते हैं कि वह famous ही नहीं होते बलके अपने मृत्यों के बाद भी जाने जाते हैं एपीजी अप्दिलकलाम उनमें से एक है, let's read the incidents of his life, चले आज हम उनकी जीवन की कुछ रिच खटनाओं को पड़ते हैं डॉक्टर एपीजी अप्दिलकलाम को उनकी कालियों की बज़े से एक आदर्स भार्तियों और दुमिया बर के लोगों के लिए पेरना का सुर्ट माना जाता है एपीजी अप्दिलकलाम वाज बॉन एना स्मॉल ब्लीज ऑफ रामिस्वरम तमिल्लाडू और 15 अक्टबर 1931 एपीजी अप्दिलकलाम का चर्म 15 अक्टबर 1931 को तमिल्लाडू के एक चोटे सिगाउ रमिश्वरम ने हुआ था वेन दी न्यू वाज तू भी नेम जब है जन में तब उनका नाम रखा गया यह रिसीब दी नेम ओफ इस फादर जैनु ब्लाब दीन उन्होंने अपने पिता से नाम रिसीब किया अबुल पकी जैनु ब्लाब दीन अब्दुलकलाम और एपीजे अब्दुलकलाम लेंट तो गिव इंपोर्टेंस तो हुमन वेल्यू फ्रॉम हिस फादर उन्होंने अपने पिता से लोगों की इपोर्टेंस के बारे में सीखा और उन्हों की माता असिम्मा एक साधारन और धार्मित महिला थी प्रम हिस इपारन वेल्यू आटोर्टेंस